जरा सोचो औरतों के मुकाबले आदमी इतने कम रह जाएं कि उन्हें बचाय रखने के लिए घर से बाहर ही ना निकलने दिया जाए यहां बाहर का सारा काम औरतें करती हैं और मर्द बस पावडर लिपस्टिक लगा कर घर पे बैठते हैं कुछ ऐसा ही होता है हमारी आज की कहानी में कहानी की शुरुवात होती है जापान के शोटोकु शहर में जहां एक जान लेवा बीमारी फैल गई थी जिसमें चेहरे पर बहुत सारे लाल दाने हो जाते थे ये बीमारी सिर्फ आदमियों को होती थी और हर दसमें से आठ आदमी मर जाते थे इसी तरहां आदमियों की तादाद लगातार घटी जा रही थी अब आदमियों के मुकाबले सिर्फ 25% आदमें जिन्दा बचे थे और इसी वज़े से समाज में भी बड़ा बदलाव आया सारी पावर अब औरतों के हाथ में चली गई थी और तो और मेहनत मजदूरी करके घर का खर्चा चलाने का जिम्मा भी औरतों का है आदमियों को तो बस नाजुक चीजों की तरहां संभाल कर रखा जाता है कहां हो रहा ही है ले चलो मिरकोवी उनका काम सिर्फ सुन्दर दिखना और बच्चे पैदा करवाने का था ओ भाई साब जिंदकी हो तो ऐसी हो वरना कोई पैदा नहीं है हालात इतने बुरे हैं कि अगर किसी लड़की को शादी के लिए लड़का मिल जाए तो भाई साब गज़ा भी हो जाएगा क्योंकि लड़के इतने कम रह गए थे कि सिर्फ अमीर घरों की लड़कियां ही शादी कर सकती थी अब आदमियों को काम धाम तो कुछ करने दिया नहीं जाता तो काफी सारे आदमियों ने अपना पेट पालने के लिए अपना जस्म बेचना शुरू कर दिया इसी शहर में मिनूजो परिवार रहता था जिनका उनोशिन नाम का एक 19 साल का लड़का था जहां बाकी आदमी सिर्फ मेकप और कपड़ों के शौकीन थे वहीं उनोशिन पूरी जिंदगी मेहनत करके सामुराय बना था हालां कि उनके पास भी कुछ खास पैसे नहीं थे लेकिन उसकी मा ने उसे कभी भी जिस्म बेचकर पैसे कमाने की इजासत नहीं थी लेकिन कभी कभी वो बुड़ी औरतों के साथ रात गुजार लेता था जिन्हें बच्चे की सक्ज़रूरत थी उसका दिल एक दम साफ था और वो इस काम के पैसे भी नहीं लेता था उनके घर में हमेशा उनोशिन से शादी करने के लिए लड़कियों की भीड लगी रहती थी वो एक योधा होने के साथ साथ बेहत खुबसूरत और नेक इंसान भी था लेकिन उसने किसी से शादी के लिए हा नहीं की क्यूंकि अंदर ही अंदर उनोषिन अपनी बच्पन की दोस्त उनुबू से प्यार करता था लेकिन वो कभी ये बात क्या नहीं पाया क्योंकि वो बड़े घर की लड़की है इसी चक्कर में वो उससे दूर रहने की कोशिश करता लेकिन ऐसा हो ही नहीं पता था जब उनोशिन के घर की हालत और बिगड गई तो उसने एक ओकू में रहने का फैसला किया ये जगा दरसल राजमहल के अंदर थी जहां रानी से शादी करने की चाहत में कई आदमी रहते थे उन्हें खुबसूरत बना कर रखा जाता था कि कभी ना कभी तो रानी की नजर पड़ेगी इस पे इन आदमीयों को अपने काम के लिए काफी पैसे मिलते हैं लेकिन यहां तो पूरे तीन हजार आदमी रानी को बाने के लिए लड़ रहे थे हम देखते हैं कि आदमी और और औरतों के रोल्स एकदम बदल चुके थे जहां औरते अब सीधी साधी काम पर ध्यान देने वाली हो गई थी वहीं आदमीयों ने नकरे करने शुरू कर दिये थे जब उनोशिन ने महल जाने के अपने फैंसले के बारे में ओनुबू को बताया तो उनुबू ने उसे समझाने की काफी कोशिश की लेकिन उनोशिन अपना मन बना चुका था आखरी बार वो उनुबू को किस करके अपने रास्ते चला गया महल में पहुँचने पर उसके टीचर ने बताया कि वो सबसे निचले दर्जे का नौकर है जिसे जाडू पोचा करना होगा वही उनोशिन ने फूजी नामा को देखा जो वहां का सबसे ताकतवर आदमी था इसके बाद वहां रहने वाले दूसरे आदमी उनोशिन के बालों का मजाक उड़ा कर उसे परेशान करने लगे लेकिन उसे इस बात पर गर्व था कि ऐसे बाल सिर्फ सामुराई योधा रख सकते हैं बाकी लोगों ने चिड़ कर उसे जादा से जादा काम दिया लेकिन वो मैनत करने से डरता थोड़ी था उसे तो आदब थी साफ सफाई के दौरान उसके साथी ने बताया कि इज़त से बात कर मचली से ठीक है क्योंकि अभी उनका दर्जा महल की जानवरों से भी नीचे था लोगों ने उसे धक्के मार कर उसका खाना तक गिरा दिया जिस वज़े से उसे दो दिन तक भूखा रहना पड़ा एक राज जब वो सो रहा था तो तीन आदमियों ने उसे पकड़ कर उसके साथ गुपचुक गुपचुक करने की कोशिश की लेकिन एक सामुरा योधा के आगे ये नाजुक कलिया क्या ही कर पाती उसने दो मिरट में सब को मार कर भगा दिया और अपनी इज़त बचाई अगले दिन उसने अपने साथ ही से पूचा कि क्या सिस्टम चल रहा है ये ये आदमियों के आदमी से प्यार करने हो भिर रहे हैं सेफ मैसूस नहीं हो रहा मुझे यहाँ पे तब उसके दोस्त में बताया कि रानी तो अभी साथ ही साल की है और बाहर की किसी औरत को यहाँ आने की इजासत नहीं थी तो बेचारे आदमी कहा जाएं क्या करें तो आपस में ही चोँच मोच भिडा लेते हैं यह सुनकर उनोशिन के होश उड़ गए क्योंकि बाहर तो आदमीयों के लिए मारा मारी कर रही थी दोपहर के समय उनोशिन ने कुछ आदमीयों को तलवार बाजी की प्रैक्टिस करते हुए देखा उसने अपनी जाड़ू को ही तलवार समझ कर प्रैक्टिस शुरू कर दी और फूजी नामी ने उसे ऐसा करते हुए देख लिया वो उनोशिन को बाकियों के साथ डोजो में ले गया उनोशिन को वहां के सबसे ताकतवर फाइटर सुरू का से मुकाबला करने की चुनोती दी सब इस बात पर हसने लगे सुरू का से ये बच्चा लड़ेगा क्या दो मिनट में धर्ती चाटता फिरेगा देखना लेकिन उसने तो कुछ ही पलो में सुरू का को धूल चटा दी रात के समय उसने अपने दोस्त को बताया कि उसे इस महल की नकली चकाचौन पसंद नहीं है लेकिन उसके दोस्त ने बताया कि यहां आने से पहले वो बेहत गरीब था उसकी पतनी ने उसे डाइवॉर्स तक दे दिया था क्योंकि वो उसे बच्चा नहीं दे पाया वहां वो कड़ी मेहनत करके कम से कम दो वक्त की रोटी तो खा लेता है यह सुनकर उनोशिन को एसास हुआ कि एक अभला आदमी के लिए बाहर रहना कितना मुश्किल है अगले दिन उसकी जीत के किस्से महल में चारों और फैल गए और कई जवान लड़के उसे पटाने के लिए उसके आसपास फुदकने लगे लेकिन रात होते ही सुरो का अपनी हार का बदला लेने आ पहुँचा उनोशिन को मजबूरन लड़ना पड़ा और इस बार भी वो जीत गया सुरो का अपनी हार का दुख सह नहीं पाया और इस दुनिया से चला गया अगले दिन उनकी साथ साल की रानी एक बीमारी की वज़े से चल बसी और अब एक जवान लड़की को रानी के पद पर बैठाया गया वो एक सक्त मिजाज की लड़की थी जो समाज की भलाई के लिए काम करना चाहती थी वो पिछली रानीयों की तरह नहीं थी जिने कुछ काम करने में इंटरस्टी नहीं था उसने पहले ही दिन एक औरत को काम से निकाल दिया क्योंकि वो कह रही थी कि एक रानी को तो महेंगे कपड़े पहनने चाहिए दरसल वो नहीं चाहती थी कि महल के लोग महेंगी चीजों में लदे रहें जबकि देश भर में लोग भूक से मर रहे थे उसके इस कारणामे के बाद महल में लोग उससे ड़नने लगे अगले दिन वो शहर में भेज बदल कर चली गई उसने ध्यान से देखा कि आम लोग कितनी मुसीबत से अपना पेट पाल रहे हैं जादा तर आदमी तवायफों की जिने के लिए मजबूर थे और उन्हें कोठे में रखने वाले लोग उनके साथ जानवरों से भी बत्तर व्यवार करते थे आम लोगों को पूरा दिन मेहनत करके रात को ही रोटी नसीब होती थी उधर महल में जवान रानी के आने से आदमियों की उमीदे जाग उठी थी सब ने उसके सामने जाने की तयारियां शुरू कर दी लेकिन सर्फ हाई लेवल के आदमियों को ही उसके सामने जाने की इजाज़त थी इसलिए उनोशिन जानता था कि उसका तो कुछ नहीं होने वाला लेकिन उसकी तलवार बाजी से इंप्रेस होकर फूजी नामी ने उसे भी हाई लेवल का बना दिया प्रमोशन के बाद उनोशिन भी अपने कपड़े तयार करवाने में लग गया जिने पहन कर वो रानी के सामने जाएगा बागी आदमियों की तरहां उसने महेंगे और भड़की ले कपड़े नहीं चुने उसने एक खुबसूरत सा काला कपड़ा लेकर टेलर को दे दिया साकेवा नाम के एक दरजी ने दिल लगा कर उसकी ड्रेस तयार की जिससे उनों शिन काफी खुश हुआ लेकिन इनाम के तौर पर दरजी को कुछ देने के लिए उसके पास कुछ नहीं था तो उसने दरजी के होटों पर चुम्मी चिपका दी बहुत बड़िया चीज है यह मैं तो कह रहा हूँ पेटीम हटाओ चुम्मी पे शुरू करो सब चुम्मी से पेमेंट करेंगे अब जब रानी से मिलने का दिन आया तो सब उसके कपड़े देखकर हसने लगे उससे कहा गया कि रानी के सामने सर जुका कर रखे और अगर रानी ने उससे उसका नाम पूछा तो यह साफ हो जाएगा कि रानी ने उसे चुन लिया है इसके बाद जब रानी उनके सामने से जा रही थी तो उसका पेरे कपड़े में अटक गया जिसकी वज़े से वो थोड़ा लड़ खड़ा गई यह देखकर किसी आदमी की हसी चुड़ गई जब रानी ने पूछा कि यह कौन था तो हमेशा सच बोलने वाला अपना उनोशिन सामने आ गया उसका खुबसूरत चहरा और सादे कपड़े देखकर रानी ने उसका नाम पूछ लिया यह देखकर सबके होश उड़ गए इसका सीधा मतलब यह था कि रानी ने उसे चुन लिया है अब उन्हें आज की रात साथ गुजारनी है लेकिन शाम को उसे बताया गया कि रिवास कुछ ऐसा है कि रानी के साथ पहली रात गुजारने वाले आदमी को अगले दिन मौत के गार्ट उतार दिया जाएगा यह सुनकर उनोशिन के होश उड़ गए अब है मरने तोड़ी आया था मैं यहां लेकिन जब उसे पता चला कि इसके बदले उसके परिवार को बहुत सारे पैसे दिये जाएंगे तो उसने सोचा कि चलो देखी जाएगी उसी वक्त रानी को भी इस बारे में बताया गया जो अब तक इस बात से अंजान थी उनकी छोटी सी मुलाकात से ही वो उनोशिन को चाहने लगी थी और वो ऐसा बिलकुल नहीं चाहती थी कि वो मारा जाए इसके बाद हमने फूजी नामी और टीचर को आपस में कुछ बाचीत करते हुए देखा असल में ये सब इन ही का प्लाइन था क्योंकि वो उनोशिन को अपने रास्ते का कांटा मानते थे इसलिए उन्होंने जानबूज कर उसे रानी के सामने भेज दिया ताकि वो उनके रास्ते से हट जाए उसके मरने के बाद टीचर रानी को लुभा कर राजा बन जाएगा उधर रानी के सामने जाने से पहले उनोशिन के दिमाग में बस अपने बचपन के प्यार उनूबू के ही खयाल आ रहे थे वो बहुत दुखी था क्योंकि वो अब कभी भी साथ नहीं रह पाएंगे अगली सुभा जब उनोशिन की आँख खुली तो उसे बताया गया कि रानी उसकी परफॉर्मेंस से बहुत खुश थी लेकिन चलो बेटा आप मरने का टाइम हो गया है उसका दोस्त और दरजवी उसकी मौत पर बहुत रोई उसके परिवार को बहुत सारे पैसे दिये गए लेकिन उन्हें जूट कह दिया गया कि उनोशिन की मौत बीमारी की वज़े से हुई है कई महीने बीट गए लेकिन उनोबू अभी भी अपने प्यार को भूली नहीं थी वो हर रोज उसकी याद में रोती और उसकी कबर पर फूल चड़ाने आती लेकिन एक दिन उसके सामने जीता जागता उनोशिन आकर खड़ा हो गया उसने बताया कि रानी की दर्या दिली की वज़े से वो जिन्दा है रानी को उसे मिलने वाली बेरहम सजा मनजूर नहीं थी इसलिए उसने अपने आदमियों को भेज कर उनोशिन की जान बचा ली ये सुनते ही ओनोबू सिफ बुरी तरह लिपट गई और कभी उसका साथ ना चोड़ने का वादा किया अखिरकार रानी ने महल के सारे आदमियों को रिहा करके आजादी से अपनी जिन्दगी जीने को कहा उसने सबको नए सिरे से अपनी जिन्दगी शुरू करने के लिए कुछ पैसे भी दिये इन आदमियों की वज़े से और बच्चे पैदा होंगे जो बाद में पैसे कमाएंगे और सरकारी खजाने पर बोज थोड़ा कम हो जाएगा तो अगर लड़के सच में कम रहे गए तो क्या लड़किया उन पर डोरे डालेंगी इस बारे में तुम क्या सोचते हो कमेंट्स में जरूर बताना